यात्रा के दौरान मिलने वाले अशुप संकेत आईए आज हम इसके बारे में जानते हैं पहला है दूद का गिना माना जाता है कि यात्रा के लिए निकलते समय यदि घर में दूद उफन कर घीर जाए या फिर घर में गुसकर बिल्ली दूद पी जाए तो यह अपशगुन होता है ऐसे में दूश दूर करने के लिए आप जाने से पहले भॉले नात पर दूद और जल से अभिशेक करके निकले दूसरा है कुट्टे का भॉकना आप घर से किसी काम के लिए निकलते ही है और कोई कुट्टा सामने आकर आप पर भॉकने लगे या घर से निकलने पर आपको कुट्टे के रोने की आवा जाए तो यह आपके काम में आने वाली किसी अरशना की और इशारा करता है ऐसे में तुरंत काम पर ना जाएं बलकि थोड़ी देर रूकर भगवान का नाम लें साथ ही दही शक्कर खाकर फिर रवाना हूँ धन्यवाद इसी तरह के और वीडियोज के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए